हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sikandar Classes पर। आज हम एक और अगले वीडियो लेकर आए हैं जिसमें बिहार बोर्ड के 2014 में हुए एग्ज़ाम के science question लेकर आए हैं, जो पहला प्रथम पालिका अर्थात फर्स्ट sitting का क्वेश्चन है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, कौन से लेंस में वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो उत्तल लेंस में। कौन लेंस में? उत्तल लेंस में वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, उत्तल लेंस। दूसरा, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी का मान लगभग कितना होता है? तो 25 सेंटीमीटर। न्यूनतम पूछेगा तो कितना होता है? 25 सेंटीमीटर। लेकिन जब यही हमसे पूछता कि अधिकतम दूरी, तो अधिकतम दूरी अनंत होता है। अधिकतम दूरी कितना होता है? अनंत। चलिए आगे तीसरा नंबर, विद्युत हीटर में तार की कुंडली किस तत्व की बनी होती है? तो नाइक्रोम की। किसका बना होता है? नाइक्रोम का। चौथा नंबर, बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? तो मीथेन गैस जो होता है बायोगैस का मुख्य घटक होता है मीथेन। इसका सूत्र होता है सी एच फोर। पांचवा नंबर, एक लेंस की क्षमता प्लस पाँच डायोप्टर है। लेंस की क्षमता प्लस पाँच डायोप्टर है, यह किस प्रकार का लेंस है? तो जब प्लस में रहता है पाँच डायोप्टर तो कहेंगे उत्तल लेंस, प्लस में रहेगा तो उत्तल लेंस, लेकिन जब वही माइनस में रहता तो कहते हैं अवतल लेंस। छठा जो दो नंबर का है हम लोग बोर्ड पर सॉल्व करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर, एक नंबर क्वेश्चन है, C N H two N किस हाइड्रोकार्बन ग्रुप का संरचनात्मक सूत्र है? तो C N H two N alkene, alkene का सूत्र होता है, एल्किन समूह का सूत्र होता है। C N H two N alkene का होता है। बारहवां number, C H three C L का आई यू पी एस सी नाम लिखें।
तो मीथेन क्लोराइड, मीथेन क्लोराइड। तेरह नंबर, लिथियम एवं पोटेशियम परमाणु द्रव्यमान का औसत क्या है? तो लिथियम का और पोटेशियम का परमाणु द्रव्यमान का औसत पूछेगा तो वह सोडियम के बराबर होता है, क्योंकि लिथियम का तीन और पोटेशियम का सॉरी लिथियम एवं पोटेशियम परमाणु द्रव्यमान का औसत जो होता है सोडियम के बराबर होता है। सोडियम क्या होता है? बराबर होता है। सोडियम का औसत क्या होता है? सोडियम होता है। चौदह नंबर संतुलित करने वाला है, उसको हम लोग बोर्ड पर सोल्व करेंगे। पंद्रह नंबर, तनुकरण किसे कहते हैं? तो जल में अम्ल या क्षारक को मिलाने पर उसके आयनन सांद्रता में प्रति इकाई आयतन कमी आ जाती है, तो इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं तनुकरण। इस पर क्या बोलते हैं? तनुकरण। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, एक नंबर शुरू है जो बायोलॉजी का है। परजीवी किसे कहते हैं? तो वैसे जीव जो अपना भोजन दूसरे जीव से प्राप्त करते हैं अर्थात ग्रहण करते हैं उसे परजीवी कहते हैं। जैसे अमरबेल, गोलकृमि, ये सभी परजीवी हैं। बाईस नंबर, अनुवांशिकी के जनक कौन हैं? मतलब अनुवांशिकता के पिता किसे कहा जाता है? तो Gregor John Mendel, Gregor John Mendel, Gregor John Mendel. तेईस नंबर, निषेचन किसे कहते हैं? निषेचन किसे कहते हैं? तो नर युग्म तथा मादा युग्म के संगलन की क्रिया को, मिलने की क्रिया को निषेचन कहा जाता है। चौबीस नंबर, मानव निर्मित किसी एक जैव निम्नीकरणीय पदार्थ का नाम लिखें। तो टिश्यू पेपर जो है मानव निर्मित है और जैव निम्नीकरणीय है। पच्चीस नंबर, रक्त किस तरह का ऊतक है? तो तरल संयोजी ऊतक, तरल संयोजी ऊतक कैसा ऊतक है? तरल संयोजी ऊतक।
चलिए ग्रुप बी में देखते हैं, इसमें बीस क्वेश्चन है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्राय किस पदार्थ के छड़ का उपयोग किया जाता है? तो नर्म लोहे का। किसका? नर्म लोहे का। दूसरा नंबर, हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा। प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति 50 हर्टेज होती है, 50 हर्टेज माने एच जेड होती है। तीसरा नंबर, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आँख के जिस भाग पर पड़ता है वह है तो रेटिना पर। कहाँ पड़ता है? रेटिना पर। प्रतिबिंब जो आँख के किस भाग पर पड़ता है? रेटिना पर। चौदह नंबर, एक स्वस्थ आँख के दूर बिंदु होता है तो अनंत। दूर बिंदु कितना होता है? अनंत। लेकिन जब निकट बिंदु पूछता है तो 25 सेंटीमीटर। निकट पूछेगा तो कितना? 25। निकट पूछेगा तो 25। पांचवा नंबर, जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत है तो सूर्य जो है जीवाश्म ईंधन का ऊर्जा का वास्तविक स्रोत है। छठा नंबर, विद्युत चुंबकीय प्रेरक की खोज किसने की थी? फैराडे ने। किसने किया था? फैराडे ने। सातवां नंबर, जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकता है उस नेत्र में होता है। तो निकट की वस्तु साफ साफ नहीं देखता है मतलब दूर दृष्टि दोष, क्योंकि दूर दृष्टि में दूर का दिखाई देता है और निकट का दिखाई नहीं देता है, दूर दृष्टि दोष। आठवां नंबर, समीकरण सी ए सी ओ थ्री जब उष्मा दिए तो टूट गया C A O plus C O two, तो किस प्रकार का समीकरण है? तो एक पदार्थ के टूटने से दो या दो से अधिक पदार्थ का निर्माण हो रहा है तो कहेंगे वियोजन अभिक्रिया। कौन अभिक्रिया? वियोजन समीकरण या वियोजन अभिक्रिया।
नौ नंबर, साग सब्जी को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ऊष्माक्षेपी। कैसा है? ऊष्माक्षेपी। दसवां नंबर, निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है? विजातीय का मतलब सबसे अलग, भिन्न। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है जो सबसे अलग है, तीनों से अलग है, क्योंकि चूना पत्थर को खड़िया भी कहते हैं, खड़िया को संगमरमर भी कहते हैं। और इन तीनों का रासायनिक सूत्र सी एस सी ओ थ्री होता है। संगमरमर का रासायनिक सूत्र सी एस सी ओ थ्री होता है। ग्यारह नंबर, निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान होता है? तो क्षारक का मान सात से अधिक होता है, क्षारक का मान सात <coughs> से अधिक होता है। तेरह, कौन होगा? तेरह। कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था अर्थात तरल अवस्था में होता है? तो अधातु बोल रहा है तो बोलेंगे ब्रोमीन, अधातु बोलेगा तो ब्रोमीन, लेकिन अगर वहीं पर धातु बोलता तो बोलते हैं पारा। बारह तेरह नंबर, सीसा और टीन के मिश्र धातु को कहते हैं सोल्डर। क्या बोलते हैं? सोल्डर, सोल्डर, या इसी को टाका भी बोलते हैं। चौदह नंबर, ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? तो ऑक्सीजन का होता है परमाणु संख्या आठ ऑक्सीजन, तो आठ में होता है दो और छः, तो इसको चाहिए कितना? दो। चाहे ऑक्सीजन को चाहिए कितना? दो, इसलिए कि इसमें कितने आबंधन होते हैं? ऑक्सीजन के दो परमाणु के बीच कितने आबंधन? तो दो आबंधन। कितने आबंधन होते हैं? दो आबंधन, क्योंकि इसको अष्टक पूरा करने के लिए दो इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है। पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से किसे आप उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे? तो उपभोक्ता का मतलब भोजन को ग्रहण करने वाला, तो जंगली जानवर जो होता है भोजन को ग्रहण करता है, और ये सभी जो हैं उत्पादक हैं। चौदह नंबर, सॉरी सोलह नंबर, कवक में पोषण की कौन सी विधि होती है? तो कवक में मृतजीवी पोषण होता है। सत्रह नंबर, मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? ईस्ट में। किसमें होता है? ईस्ट में। मानव में डायलिसिस थैली है, डायलिसिस थैली है तो नेफ्रॉन। डायलिसिस कौन है? नेफ्रॉन। उन्नीस नंबर, पुष्पी पौधे में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? फूलों द्वारा। बीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है? तो सूखे घास एवं पत्ते जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाएंगे, मतलब सड़ गल जाएंगे। यह वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।